और हमने तो खुली चुनौती दिया है सरकार को कि जो आपका अभी घूस का रेट चल रहा है पूरे bihar में, अगर हम गलत बयानी कर रहे हों तो आप सिद्ध कर दीजिए कि आप गलत बयानी कर रहे हों, तो हम तीन दिन तक जो घूस, उसमें भी रिश्वत लिया गया, उसमें भी घूस लिया गया, उसमें भी कमीशन लिया गया, गांधी जी के मूर्ति को बैठाने में भी कमीशन है, मैं वहाँ तीन दिन अन्न जलन अन्न और जल बिना ग्रहण किए हुए बैठूंगा अगर आप सिद्ध कर दीजिए कि मैं गलत बयानी कर रहा हूं। भ्रष्टाचार के पूरे आकंठ में bihar डूब चुका है, पूरा बेरोजगारी हो गया है, कहीं भी सरकार का कोई भी ऐसा कदम नहीं है, सरकार चौतरफा फिसड्डी साबित हो। तो समझ में नहीं आता है, जबकि बीजेपी के गोद में बैठे हैं, बीजेपी के बैसाखी पर चल रहे हैं, बीजेपी के नाव पर सवार हैं, इनको कब डुबाएगा? अगले दिन किस दिन अखबार में पढ़ लीजिएगा कि अब भूतपूर्व हो चुके हैं मुख्यमंत्री, हम नहीं जानते हैं। सच्चाई है, सरकार इसको चलना बोलते हैं क्या कि जिस व्यक्ति के पास मात्र 43 एमएलए हों, 75 एमएलए वाला नेता प्रतिपक्ष हो और 43 वाले, जिसमें अब दो तो दिवंगत हो गए, 41 बचे, और तोड़ मरोड़ कर जिसमें पूरा देश कोरोना के चैन को तोड़ने में लगा हुआ था और आप लोजपा पार्टी को तोड़ने में लगे हुए थे।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं news4Nation. क्या जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर bihar में बीजेपी और जेडीयू के बीच तूफान मचने वाला है? हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि बीजेपी के कोटे के मंत्री नीरज कुमार बबलू ने कल कहा कि bihar में जातीय जनगणना से पहले जनसंख्या नियंत्रण को लेकर कानून बनना चाहिए। इसको लेकर आज bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि हम तो इस पर लेकर लगातार काम कर रहे हैं, महिलाएं शिक्षित होंगी तो जनसंख्या नियंत्रण अपने आप कम होगा और इस पर हम लगातार काम कर रहे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए आरजेडी के एमएलसी सुनील सिंह जी हैं। एक तरह से बीजेपी और जेडीयू में जनसंख्या नियंत्रण को लेकर भीतर ही भीतर राज मचा हुआ है। CM Nitish कुमार कह रहे हैं कि महिलाओं को हम पढ़ा रहे हैं ताकि जनसंख्या नियंत्रण हो सके। क्या ऐसा होता है? क्या हो रहा है क्या bihar में?
देखिए देवांशु जी, कोई भी कानून बनाने के पहले लोगों को, लोगों के बीच में जागरूकता लाना होता है। पता नहीं माननीय मुख्यमंत्री जी को इतना देर के बाद क्यों यह बात समझ में आई। आप देखे होंगे कुछ दिन पूर्व शराबबंदी कानून बनाए गए, कुछ दिन पूर्व दहेज प्रथा कानून बनाए गए। कोई भी पूरे bihar में बारह करोड़ पचासी लाख आबादी है, एक व्यक्ति भी कोई बता दे कि पूरे bihar में कहीं भी शराब रुका। घर घर में आज एक कुटीर उद्योग का रूप ले चुका है, एक पैरेलल वो समझिए कि एक अर्थव्यवस्था माननीय नीतीश कुमार जी ने खड़ा करा दिया है। हम नहीं जानते हैं कि दस सौ इकहत्तर थाना है पूरे bihar में, उसमें निश्चित रूप से दस परसेंट से पंद्रह परसेंट ईमानदार थाना इंचार्ज होंगे, बाकी पचासी परसेंट थाना इंचार्ज का वर्क क्या है, केवल दारू और बालू। तो कोई भी कानून बनाने के पहले आपने दहेज प्रथा भी देखा, कोई बता दे हमको, कोई भी मध्यम वर्ग से जो भी हमारे शोषित वर्ग आप कहते हैं कि भाई हमारे दलित वर्ग हैं, पिछड़ा वर्ग हैं, फलना वर्ग हैं, ढिकनवा वर्ग हैं, कोई वर्ग में किसी भी बच्ची की अगर शादी हो रही है तो कोई बता दे कि बगैर तिलक का शादी हो रहा हो, लेकिन bihar में दहेज प्रथा कानून है। किसी गांव में जाइए, किसी फंक्शन में जाइए, अब तो कहीं-कहीं आपका वीडियो भी वायरल होता है कि भाई पुलिस वाले ही दारू पिए हुए हैं, जो इनके शासक वर्ग के लोग हैं, जो पदाधिकारी हैं, कितने लोगों को तो बिना शराब पिए हुए नींद नहीं आता। कौन नहीं जानता है कि कौन-कौन शराब पीते हैं जो पूरे bihar में फेमस हैं, लेकिन इनको दिखता नहीं है। उस समय इनको जागरूकता फैलाने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन जब जनसंख्या की बात आ गई कि भाई जनसंख्या नियंत्रण होना चाहिए, तो पहले ये अवेयरनेस लाना चाहते हैं समाज में, ये महिलाओं को शिक्षित करना चाहते हैं। तो भाई 16 साल से तो आप ढोंग रच रहे थे कि मैंने महिलाओं को शिक्षित कर दिया, मैंने आंगनबाड़ी सेवा, आंगनबाड़ी के अथी द्वारा और फलना जीविका दीदी द्वारा मैंने बहुत लोगों को साक्षर बना दिया। तो कहाँ गया आपका साक्षरता, कहाँ गया आपका शिक्षा? आप तो इस बार डिंग हाँक रहे थे सदन में, दो लाख अट्ठारह हजार करोड़ का मेरा बजट है, जिसमें अड़तीस हजार करोड़ रुपया हमने सिर्फ शिक्षा के बजट में रखा है। तो भाई कहाँ चला गया? अब आपको ध्यान टूटा कि भाई अब हमको जागरूकता लाना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। अब आप अपना डफली अपना राग, ये इनका अपना डफली अपना राग है, बीजेपी का अपना है, हमको समझ में नहीं आता है। जबकि बीजेपी के गोद में बैठे हैं, बीजेपी के बैसाखी पर चल रहे हैं, बीजेपी के नाव पर सवार हैं, इनको कब डुबाएगा? अगले दिन किस दिन अखबार में पढ़ लीजिएगा कि अब भूतपूर्व हो चुके हैं मुख्यमंत्री, हम नहीं जानते हैं सच्चाई है कि नहीं सच्चाई है, क्या बात है। तो भाई हमारा ये कहना है कि जब बात आती है जातीय जनगणना कराने का, जब बात आता है आप अभी एक नया उत्तर प्रदेश के कैडर में और पूरे देश में आप इस तरह का प्रोपगंडा फैला रहे हैं जनसंख्या मैटर पर, तो यह कहीं कतई उचित नहीं है। हर एक चीज़ में अगर आप कानून बनाते हैं, अवेयरनेस लाते हैं, तो सभी चीज़ में समान विचार होना चाहिए, सभी चीज़ में एक तरह के कानून बनने चाहिए।
देखा जा रहा है कि बीजेपी और जेडीयू में मुद्दे दर मुद्दे जो है वो राय भिन्न हो रही है। जातीय जनगणना को लेकर नीतीश कुमार कह चुके हैं कि होना चाहिए, लेकिन बीजेपी नहीं चाहती है, और जनसंख्या नियंत्रण कानून को भी लेकर ये दो राय है। क्या लग रहा है कि सरकार कैसे चलेगी इस इस टकराव की स्थिति में?
देखिए, सरकार तो पहले भी नहीं चल रही थी। सरकार इसको चलना बोलते हैं क्या कि जिस व्यक्ति के पास मात्र 43 एमएलए हों, 75 एमएलए वाला नेता प्रतिपक्ष हो और 43 वाले, जिसमें अब दो तो दिवंगत हो गए, 41 बचे और तोड़ मरोड़ कर, जिसमें पूरा देश कोरोना के चैन को तोड़ने में लगा हुआ था और आप लोजपा पार्टी को तोड़ने में लगे हुए थे, पंद्रह पैंतालीस दिन घर में छुप करके। पूरे लोग कोरोना संक्रमण से पूरा जूझ रहा था, पूरा देश जूझ रहा था और आप किस काम में लगे हुए थे, उसमें आपको ध्यान नहीं आया। तो देखिए, जिस व्यक्ति के पास अल्पमत है, चोर दरवाजे से माननीय मुख्यमंत्री बने हुए हों, उनके पास अपना कोई स्ट्रेंथ नहीं है, अपना इकबाल खो चुके हैं, भ्रष्टाचार व्याप्त हो चुका है, पूरे कुएं में भांग घोरा जा चुका है, कहीं भी आप शुद्ध पानी का तलाश नहीं कर सकते। इनकी जितनी भी योजनाएं हैं जिसमें मुख्यमंत्री योजना लग जाता है, अफसरों में इस तरह की भ्रांति पैदा हो जाता है कि अब भ्रष्टाचार का इसमें हमको पूरी खुली छूट मिल गई। कोई भी आप योजना लीजिए, मुख्यमंत्री फलना योजना, मुख्यमंत्री साइकिल योजना, मुख्यमंत्री पोशाक योजना, कोई भी इनका योजना हो। अरे भाई, अब तो bihar में वो स्थिति है कि कोई विभाग माननीय मुख्यमंत्री हो, कोई शासक वर्ग हो, कोई पदाधिकारी हो, और आज हमको अगर हम खुली ऐलान करते हैं, खुली इनको चुनौती देते हैं कि कोई एक विभाग का नाम बता दें कि जहां बगैर रिश्वत दिए हुए कोई काम निकलता है। अरे रिश्वत मतलब दस्तूर हो गया, आप किस काम में पड़े हुए हैं?
आरोप लगाना बहुत आसान है सर, लेकिन इस तरह के आप, आप आरोप लगा रहे हैं, हर विभाग में घूस चल रहा है।
अरे भाई, हमारे पास, हम लोग धरातल से जुड़े हुए हैं, हम पैक्स अध्यक्ष भी हैं, हम बिस्कोमान के ही अध्यक्ष नहीं हैं, हम पैक्स के भी अध्यक्ष हैं, व्यापार मंडल के अध्यक्ष हैं, हम भारतीय राष्ट्रीय सहकारी संघ नई दिल्ली के निदेशक हैं, हम नेफेड में वाइस चेयरमैन हैं, हम धरातल की बात जानते हैं, हम हवा हवाई बात नहीं करते। और हमने तो खुली चुनौती दिया है सरकार को कि जो आपका अभी घूस का रेट चल रहा है पूरे bihar में, अगर हम गलत बयानी कर रहे हों तो आप सिद्ध कर दीजिए कि आप गलत बयानी कर रहे हों, तो हम तीन दिन तक जो घूस, उसमें भी रिश्वत लिया गया, उसमें भी घूस लिया गया, उसमें भी कमीशन लिया गया, गांधी जी के मूर्ति को बैठाने में भी कमीशन है, मैं वहाँ तीन दिन अन्न जलन अन्न और जल बिना ग्रहण किए हुए बैठूंगा अगर आप सिद्ध कर दीजिए कि मैं गलत बयानी कर रहा हूँ। आप देख लीजिए, मैं ये कहता हूँ, सरकार अगर यह ऐलान करता है कि हमारे ये योजनाएं चल रहे हैं, जो जो केंद्रीय योजनाएं होते हैं उस पर भी माननीय मुख्यमंत्री जी अपना कब्जा कर लेते हैं कि ये मेरा योजना है, फिर भी अगर उनका योजना है और अगर आप अड़तीस जिले में, आप पाँच सौ चौंतीस ब्लॉक में और अगर एक सौ एक अनुमंडल में आप फ्लैक्स लगा के अपने योजनाओं के उपलब्धियों को बताते हैं, तो एक तरफ ये भी बता दीजिए कि bihar में जो घूस का रेट है उसका एमआरपी यही है। अगर इससे अधिक कोई अगर कोई व्यक्ति आपके यहाँ आता है अगर मांगता है कोई मेरा पदाधिकारी, तब जो अभी सीरियल नंबर तीन चालू किए हैं जनता दरबार के नाम पर, जो नया फिल्मांकन किए हैं यहाँ पे, तब आप कोई आरोप लगाइए किसी पदाधिकारी पर, नहीं तो आप मानिए कि यह दस्तूर हो चुका है यह रिश्वत।
आप अंचलाधिकारी किसी भी bihar में 534 ब्लॉक है, किसी भी ब्लॉक में जाइए, कोई भी आप जमीन का दाखिल खारिज कराना चाहते हैं तो आपसे अंचलाधिकारी बहुत ईमानदारी के साथ 2000 से 5000 रुपया का डिमांड करेगा। उसके बगैर आप चाहे कुछ भी कर लें, आपका दाखिल खारिज होने वाला नहीं। और माननीय मुख्यमंत्री ने पिछले दर, जो पिछले बार का जो सोमवार का इनका जो जनता दरबार नाम का नाटक था, उन्होंने तो खुद सिद्ध कर लिया, इनको खुद सीओ बोला कि हम कुछ नहीं, तुम तो सीएम के यहाँ जाने वाले थे ना। मैं जब कहता था कि माननीय मुख्यमंत्री के भाई भी किसी ब्लॉक में जाएं और यह ना कहें कि हम माननीय मुख्यमंत्री के भाई हैं, तो हम खुला चुनौती देते हैं कि बगैर उनका पैसा लिए हुए, बगैर उनका घड़ी खोले हुए उस सीओ बीडीओ नहीं मानेगा। यह व्याप्त है घूस का रूप। हर एक ब्लॉक, हर एक अनुमंडल, कोई ऐसा जगह नहीं है, कोई ऐसा रजिस्ट्रार नहीं है, कोई ऐसा डीटीओ नहीं है, कोई ऐसा एमवीआई नहीं है, कोई ऐसा कृषि पदाधिकारी नहीं है, कोई ऐसा शिक्षा पदाधिकारी नहीं है जो बगैर रिश्वत लिए हुए काम करता हो। अब देखिए, कोई भी प्रखंड विकास पदाधिकारी द्वारा आप ग्राम पंचायत या पंचायत समिति के किसी भी योजना में कुल 18% पैसा लिया जाता है उसके पूरे अथी का, योजना का। अब देखिए कैसे है, आप कहिए कि कैसे कैसे कौन लेता है, तो देखिए अंश जो बीडीओ होते हैं वो पूरी ईमानदारी के साथ 5% लेते हैं, पंचायत सेवक 5%, जेई द्वारा 5% और ऑफिस के खर्च के नाम पर 3% रकम लिया जाता है। प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी, जिसको आप एमओ भी कह सकते हैं, गरीबों के लिए जो राशन मिलता है पूरे पीडीएस में, पूरे bihar के पीडीएस में, उसमें 20 रुपया प्रति क्विंटल के दर पर ईमानदारी से ही लोग उससे लेता है। और अगर पीडीएस दुकानदार जिस महीने में वितरण नहीं करता है अनाज का, तो 100 रुपया प्रति क्विंटल के दर से इसको, उसको पैसा पहुंचाना पड़ता है। सीडीपीओ आपने हाल में सुना होगा, मदन सहनी जी रोते कलपते हुए कहे कि अब हम नहीं अब हम नहीं रहेंगे मंत्री, अब तो हम पद से रिजाइन देवे करेंगे, कोई प्रतिष्ठा नहीं है, चपरासी से भी बदतर हालत है। सभी मंत्रियों का मोटा मोटी वही हालत है। कोई लोग कैमरा के सामने बोल दिए, कोई आदमी नहीं बोलते हैं, अपने दिल में ही रोते हैं। मोटा मोटी कमोबेश सबकी स्थिति यही है। कोई ऐसे मंत्री नहीं है जिनके यहाँ प्रधान सचिव ऐसे नहीं लगाए जाते हैं कि जो उनकी बात सुने। कोई ऐसे नहीं है, कोई नहीं कह सकते हैं मंत्री कि हमारी बात प्रधान सचिव सुनते हैं। सभी लोगों का एक ही हालत है। मदन सहनी कैमरा के सामने बोल गए। मामला क्या था? सीडीपीओ का था। सीडीपीओ का जो स्थिति है, प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र से 2000 से 2500 रुपया प्रति माह वसूला जाता है, जिसका बंदरबाट ऊपर तक पूरे ईमानदारी के साथ किया जाता है।
प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी प्रत्येक स्कूल से दो हज़ार रुपये और एक दिन भी स्कूल जो शिक्षक नहीं जाए, बहुत ऐसे शिक्षक हैं दस पंद्रह परसेंट जो स्कूल जाना अपना तौहीनी समझते हैं, उनका अपना व्यवसाय है, अपना व्यापार है, अपना कोचिंग चलाते हैं, तो वो स्कूल नहीं जाते हैं, तो उनके सैलरी का वो बीस परसेंट उसको प्रत्येक महीना में प्रखंड शिक्षा शिक्षा पदाधिकारी को जो डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर डिस्ट्रिक्ट जो एजुकेशन अफसर होते हैं उनको पहुंचाना होता है। जिला सहकारिता पदाधिकारी, आप सुने होंगे माननीय मुख्यमंत्री का एक महत्वाकांक्षी योजना चलता है इस bihar में कि भाई हम धान अधिप्राप्ति करते हैं, यहाँ सत्रह प्रकार का अनाज होता है, लेकिन केवल वो धान ही बताते हैं कि लगता है कि धान ही केवल अधिप्राप्ति हो सकता है, बाकी कोई अनाज नहीं हो सकता। मक्का जो उत्पादक किसान है, भले अपना मक्का वो अठारह सौ पचास के बजाय वो नौ सौ में बेच दे, उससे उनको कोई चिंता नहीं है। दलहन तेलहन होता है इस bihar में, लेकिन किसी को चिंता नहीं है कि वो दलहन तेलहन उत्पादक किसान का उसके समर्थन मूल्य पर उसके अनाज को खरीदा जाए, उनको केवल चिंता रहती है धान अधिप्राप्ति। तो धान अधिप्राप्ति में जो डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव अफसर होते हैं और जो जिला प्रबंधक होते हैं राज्य खाद्य निगम के, उनके द्वारा अधिप्राप्ति में साठ रुपया से लेकर के अस्सी रुपया प्रति क्विंटल के हिसाब से वसूली किया जाता है। और जहां का दबंग डीसीओ होगा, जहां का दबंग आपका एसएफसी का जो जिला प्रबंधक होगा, तो बीस रुपया प्रति क्विंटल घूस और बढ़ जाता है। अब आइए जो डीटीओ होते हैं, डीटीओ हो, एमवीआई हो, एसडीओ हो, डीसीएलआर हो, जेई हो, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हो, सुपरिटेंडिंग इंजीनियर हो, सभी लोगों का एक सिस्टम बना हुआ है कि जो भी योजना होगा, जो भी इनके तरफ से निकलेगा, जैसे डीटीओ है उनको ड्राइविंग लाइसेंस बनाना है, सब फिक्स है, नीचे दलाल उसको बांध करके सट्टी शाम तक पहुंचा देगा। एमवीआई का बंधा हुआ है, डीसीआर का बंधा हुआ है, एसडीओ का बंधा हुआ है। कोई भी bihar में एक सौ एक एसडीओ होता है, सिविल एसडीओ एक सौ एक, अनुमंडल एक सौ एक, एक सौ एक एसडीओ में खुला दावा करते हैं किसी भी एसडीओ का प्रैक्टिस दस लाख रुपए महीने से कम नहीं है। अब आप समझिए, जिला और अनुमंडल में जो जमीन की रजिस्ट्री होती है, कोई भी ऐसे मध्यम वर्ग और गरीब वर्ग के लोग नहीं हैं कि जो बगैर अपने जमीन को बेचे हुए अपने पुत्री की शादी कर सकते हैं। भले आपके यहाँ दहेज प्रथा कानून हो, भले कोई कानून हो, लेकिन बगैर जमीन बेचे हुए बच्ची की शादी वो नहीं कर पाता है। अगर वो जमीन बेचने जाता है तो प्रति डीड कम से कम उसको पाँच हजार रुपया देना पड़ता है रजिस्ट्रार को, और अधिकतर का अधिकतम का कोई सीमा नहीं है। अब कौन जमीन किस तरह का है, डिस्प्यूट है, क्या है, नहीं है, उस पर कोई सीमा नहीं, उस पर रजिस्ट्रार कुछ भी उससे ले सकता है। तो इस तरह का पूरे bihar में पूरा घूस का रेट बंधा हुआ है। यह भ्रष्टाचार माननीय मुख्यमंत्री को नहीं दिखता।
किस तरह से बेरोजगारी है bihar में, यह माननीय मुख्यमंत्री जी को नहीं दिखता। किस तरह से आपने ऑक्सीजन के बिना लाखों लोगों को मार दिया इस bihar में, लाखों लोगों को, कितने लोगों को आपने रेमडेसिविर के बिना मार दिया, उसकी चिंता नहीं है कि आने वाला समय में जो तीसरी लहर आना है कोरोना का, आपकी क्या तैयारी है। लेकिन आप दूसरे दूसरे कार्यों में लगे रहते हैं। एक तरफ आप भाजपा के गोद में बैठे हुए हैं और दूसरे तरफ आप डिंग हाँकते हैं कि हम पब्लिक के बीच में जनसंख्या वाले मामले में अवेयरनेस लाना चाहते हैं, हम जातीय जनगणना कराना चाहते हैं। को किसने आपको रोका है? विधानमंडल ने तो बहुत पहले इसको पास कर दिया। कर्नाटका के तर्ज पर आप अपने फंड से जातीय जनगणना कराइए। अगर आपके दिल में कोई खोट नहीं है और आप चाहते हैं कि हम जो भी नीचे पिछड़े वर्ग के लोग हैं उनका उत्थान चाहते हैं, उनकी भागीदारी चाहते हैं कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा उनको बजट में प्रावधान किया जा सके, तो आप अपने फंड से जातीय जनगणना कराइए। क्यों नहीं कराते हैं?
वो कह रहे हैं कि लीगल एस्पेक्ट देख रहे हैं तमाम चीज़ों का।
क्या लीगल एस्पेक्ट है? आप तो देखे हैं कि कर्नाटका में हो रहा है, कर्नाटका गवर्नमेंट करा रही है, अपने फंड से करा रही है। तो देखिए ये सब केवल टालने वाली बात है। बाकी में ये नज़ीर बनाते हैं और दूसरे चीज़ में फिर बोलते हैं कि हम लीगल एस्पेक्ट देखते हैं और चीज़ में ये नज़ीर बनाने लगते हैं। तो देखिए यह गवर्नमेंट चौतरफा फिसड्डी साबित हो गया। किसी क्षेत्र में जाइए, शिक्षा में जाइए, इंफ्रास्ट्रक्चर में जाइए, स्वास्थ्य में जाइए, बेरोजगारी में जाइए, नीचे से ही टॉप करते हैं। आप स्मार्ट सिटी की बात करते हैं, आप कहते हैं कि मैंने झुलुआ बना दिया ललित भवन के सामने। कोई आदमी पूछता है कि भाई इसका क्या जरूरत है? आप केवल बेली रोड पर पांच बिल्डिंग बना करके बोलते हैं कि bihar बदल गया। एक बारिश होता है तो रिहायशी इलाकों में मंत्री के घर पर, हाईकोर्ट में, bihar विधानसभा के कैंपस में नाव चलाने की स्थिति होती है और आप कहते हैं कि bihar बदल गया, हमने नज़ीर बना दिया। अब देखिए दो अभी म्यूजियम, एक म्यूजियम में रखने को सामान नहीं है कि टूटा हुआ घड़ा रखिएगा कि टूटा हुआ हड्डी रखिएगा, और आपने एक म्यूजियम बना दिया। करोड़ों करोड़ रुपया गरीब के कमाई का आपने इसमें लगा दिया। उसमें बड़े हॉस्पिटल बन सकते थे, सॉफ्टवेयर पार्क बन सकते थे, आईटी हब बन सकते थे, फाइव स्टार होटल बन सकते थे, बड़े से बड़े। आपको पूरा आने वाला सदी याद करे, आपको जाने कि भाई नीतीश बाबू भी कोई आदमी थे, तो आपने बुद्धा स्मृति बना दिया उतना वैल्यूएबल जमीन पर। मल्टी पार्किंग बन सकता था, आपके पार्किंग का समस्या दूर हो सकता था, आप एक से एक वहाँ हॉस्पिटल बना सकते थे, आप आईटी हब बना सकते थे उस उतने बहुमूल्य जमीन पर। लेकिन आने वाला सदी हमको याद रखे, इसके लिए आपने इस तरह का निर्माण करा दिया। गरीब के कमाई का आपने छत बिछत करा दिया, उसके सम, पूरे टैक्स की कमाई का। आप अब कहते हैं कि हम यहाँ से गंगा उद्गम योजना के तहत गंगाजल उठाएंगे और राजगीर में गिराएंगे। अरे भाई, अगर इसके बदले अगर आप नहर का निर्माण कर दिए रहते patna से राजगीर की दूरी एक सौ, एक सौ किलोमीटर भी अगर माना जाए तो 100 किलोमीटर पड़ने वाले जमीन में दोनों तरफ नहर से खेती होता, आपका ज़्यादा से ज़्यादा अनाज का उत्पादन होता, गरीबों के चेहरा पर खुशी आता, उसकी चिंता नहीं है। लेकिन आप तो भाई एस्टिमेट घोटाले में माहिर हैं। आपका कोई भी प्रोजेक्ट 500 में शुरू होता है, 800 करोड़ में ख़त्म होता है। कोई प्रोजेक्ट जो 800 करोड़ में शुरू होता है, 1200 करोड़ में ख़त्म होता है। आपका इसके चिंता नहीं है कि हॉस्पिटल में एनएम की बहाली हो, डॉक्टर की बहाली हो। आपका इंटरेस्ट है कि नया नया मशीन खरीद के ले आएँ। आपका इंटरेस्ट है कि हम नया नया बिल्डिंग बनाएं ताकि उसमें जो अभी हम घूस का रेट बताए वो कमीशन का एक सर्टेन हिस्सा किसको जाता है इसके ऊपर में हम नहीं जानते हैं, नहीं देखे हैं, इसलिए हम क्या आरोप लगाएं। लेकिन पूरा दुनिया जानती है, पब्लिक तो बहुत होशियार है, पब्लिक भी जानती है, सारा कुछ जानती है कि आप इसका क्या करते हैं, इसका मतलब क्या होता है, आपके इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है। तो देखिए, इसके आगे हम यही आपको कहना चाहते हैं कि भ्रष्टाचार के पूरे आकंठ में bihar डूब चुका है, पूरा बेरोजगारी हो गया है, कहीं भी सरकार का कोई भी ऐसा कदम नहीं है, सरकार चौतरफा फिसड्डी साबित हो गई है।
चलिए थे आरजेडी के एमएलसी सुनील सिंह। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News4Nation.